जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बेसिकली बात करने वाले हैं ऐसे altcoin के बारे में जो कि मुझे लगता है नेक्स्ट बुल रन के लिए एंट्री इसके अंदर कर लेनी चाहिए। कुछ टेक्निकल टर्म के हिसाब से समझाने की कोशिश करूंगा कि ये altcoin मैं क्यों सजेस्ट कर रहा हूं और क्या बेस पर आपको मैं इसको कह रहा हूं कि आप अगले बुल रन के लिए इसको परचेस कर सकते हो। ये तीन altcoin का अगर आप कंबाइंड प्रॉफिट देखेंगे तो 2600% का आपको प्रॉफिट हो सकता है अगर ये अपने टारगेट्स को हिट करते हैं। साथ में इसी के अंदर एक चाइना नैरेटिव रिलेटेड altcoin भी है जो कि मुझे लगता है अगर चाइना नैरेटिव बहुत ज्यादा बुलिश हो जाएगा तो कहीं ना कहीं ये altcoin के अंदर भी आपको एक ह्यूज पोटेंशियल प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। इतना ही बोलूंगा, अगर आप चैनल पर बिल्कुल नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को एंड तक जरूर देखो क्योंकि साथ में हम बात करने वाले हैं bitcoin की, क्योंकि bitcoin ने 25,000 डॉलर का लेवल ब्रेकआउट नहीं किया है। तो हमको यही देखना है कि मैं अगर 25,000 डॉलर का लेवल ब्रेकआउट नहीं हो रहा है तो मार्केट एक्चुअल में करना क्या चाहता है। हम डिटेल में बात करने वाले हैं, लेकिन एक चीज यहां पर ऐड करना चाहूंगा कि अगर आपने टेलीग्राम को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दी हुई है। ज्वाइन करने का फायदा यह है कि यहाँ पर हम फ्री सिग्नल शेयर कर रहे हैं और इस फ्री सिग्नल्स का लोग उठा रहे हैं बेनिफिट। तो आप भी अगर फ्री में सिग्नल्स का बेनिफिट उठाना चाहते हो, नीचे लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स के अंदर, जाकर तुरंत ज्वाइन कर लो। अभी टाइम को वेस्ट नहीं करते, फटाफट मूव करते हैं टॉपिक पर। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे bitcoin की। bitcoin की बात इसलिए करेंगे क्योंकि bitcoin लगातार पिछले कुछ दिनों से 25,000 डॉलर का लेवल को सिर्फ टेस्ट कर रहे हैं। अगर आप यहां पर देखेंगे तो ट्वेंटी थर्ड यानी आप 16 फेब को अगर आप देखेंगे तो 16 फेब से लेकर टिल नाउ, ओके, 23 ऑफ फेब तक मार्केट ने ब्रेकआउट नहीं किया है। तकरीबन आप देखेंगे तो पिछले 9 दिन से मार्केट 25,200 का जो लेवल है इसको टेस्ट कर रहा है, लेकिन प्रॉपर तरीके से ब्रेकआउट नहीं ले रहा है। तो नेक्स्ट मार्केट क्या मूव करना चाहता है इसके लिए हम थोड़ा सा माइक्रो एनालिसिस कर देंगे, बिकॉज कहीं ना कहीं हमको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कि भाई मार्केट क्या करना चाहता है। लास्ट एनालिसिस के हिसाब से मार्केट एक्सपेक्टेशन यही था कि या तो मार्केट अपसाइड में ब्रेकआउट लेंगे या तो डाउन साइड में। मार्केट ने डाउन साइड ब्रेकआउट तो लिया है और एक तरीके से यहां पर मार्केट एक साइडवे मूवमेंट घूम रहा है। देखिए याद रखो, अभी फिलहाल वक्त के अंदर कोई भी ऐसा बियरिश सिग्नल नहीं मिल रहा है इस जोन के बिलो। तो जब तक मार्केट इस जोन को होल्ड करता है, कितना जोन है आपका 23,500 का, तब तक अच्छी बात है, चांस हम वापस रख सकते हैं कि मार्केट दोबारा अटेम्प्ट करेगा 25,200 और लेवल को ब्रेकआउट करने के लिए। और अगर मार्केट इसके बिलो जाता है तो फिर मार्केट करेक्शन कर सकता है, जो भी जोन उसको लगी, जैसे कि 22,000 है, 23,300 है, तो जो भी जोन रहेगा उस तक मार्केट करेक्शन यहाँ पर ले सकता है। लेकिन ज्यादातर चांसेस यही लग रहा है कि 25,000 डॉलर का जो जोन है वो इजीली मार्केट के अंदर ब्रेकआउट कर सकता है।
तो पर्सनली इतना ही बोलूंगा, आप डेली चार्ट पे फोकस करो। शॉर्ट टर्म में तो मार्केट वोलेटिलिटी शो ही करता है, लेकिन डेली स्ट्रक्चर के हिसाब से आपको मार्केट के अंदर एक क्लियर आइडिया मिलेगा कि भाई मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर वीकली स्ट्रक्चर काफी ठीक देखने को मिल रहा है और अकॉर्डिंग टू दिस मार्केट अच्छा खासा अप जाने का चांसेस है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट ने डाउन ट्रेंड को ब्रेकआउट भी किया है, पुल बैक भी किया है और जो भी लोअर लो का जोन था वहां से मार्केट ने लोअर हाई जोन क्रिएट करना स्टार्ट कर दिया। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव चीजें अभी हमको देखने को मिल रही है bitcoin के अंदर। लेकिन वही चीज है, माइनर लेवल के हिसाब से हमको लेवल्स को देखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि मार्केट उस जोन को कब तक और ब्रेकआउट कर लेगा, तभी हम आगे का ट्रेंड को डिसाइड कर सकते हैं। जो फर्स्ट altcoin आपके साथ में शेयर करने वाला हूं वो बेसिकली है नियो कॉइन। नियो कॉइन को मेनली शेयर करने का मकसद यही है क्योंकि एक तो चाइना नैरेटिव के लिस्ट के अंदर ही आ चुका है और हम सभी को पता है नियो कॉइन बेसिकली इथेरियम यानी चाइनीज के ओर से एक इथेरियम की तरह उसको कंक्लूड किया जाता है, यानी जिस तरह हम इथेरियम को मानते हैं वैसे ही चाइना के लोग नियो को एज अ इथेरियम मानते हैं। तो कहीं ना कहीं चांसेस बहुत ज्यादा है कि अगर चाइना नैरेटिव टोकन्स का पंप बहुत तेजी से बढ़ना स्टार्ट होता है तो नियो टोकन के अंदर भी आपको अच्छा खासा, यानी नियो कॉइन के अंदर भी आपको अच्छा खासा पंप देखने को मिल सकता है। फिलहाल अगर बात करूं तो आपको अगर परचेस करना है तो आप डेली स्ट्रक्चर के हिसाब से देखेंगे तो मार्केट ने प्रॉपर तरीके से, देखिए यहाँ पर डाउन ट्रेंड लाइन था, होपफुली अभी आपको प्रॉपर दिखेगा, यहाँ पे मार्केट का डाउन ट्रेंड लाइन था, मार्केट ने इस स्ट्रक्चर में, ओके, मार्केट ने यहां से ब्रेकआउट किया है। ओके, मैं थोड़ा सा इसका थिकनेस बढ़ा देता हूं। यस, मार्केट ने इसको यहां से ब्रेकआउट किया है और मार्केट कहीं ना कहीं पुल बैक ले रहा है। तो भाई सिंपल सी चीज है, यहाँ पर अगर मार्केट ब्रेकआउट करने के बाद अगर पुल बैक, जैसे कि पुल बैक का जोन भी आपको बता देता हूँ ताकि आपको एंट्री करने में और भी आसानी हो जाए। देखिए मेरा एक्सपेक्टेशन ये है कि मार्केट कम से कम इस जोन तक, जो कि दस पॉइंट फोर्टी सेंट के करीब का बन रहा है, इस जोन के आसपास कहीं ना कहीं मार्केट अपना पुल बैक बनेगा, क्योंकि यहाँ पर एक पैटर्न बना हुआ है। तो आप अगर नियो को परचेस करना चाह रहे हो तो फॉर श्योर आप इतना याद रखो कि आपको अगर नियो को बाय करना है तो आप वेट करो कि एटलीस्ट मार्केट इस जोन के ऊपर पुल बैक ले ले, जो कि आपका दस डॉलर पॉइंट फोर्टी सेंट के करीब का बन रहा है। इस जोन पे जब मार्केट आ जाएगा ना तो आप आपकी एंट्री बनाओ, बिकॉज मैं भी अपनी फ्रेश एंट्री वापस बनाने वाला हूं नियो के अंदर, बिकॉज ऑलरेडी मैंने नियो को परचेस किया हो, लेकिन मैं दोबारा पुल बैक अगर मिलता है definitely I will buy more Neo, क्योंकि चाइना की ओर से स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स मिल रहे हैं। कल का जो लास्ट वीडियो था हमारा, जहां पर हमने बा-, बात की थी कि चाइना विल पंप crypto, ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो जाकर जरूर देखो, क्योंकि इसके अंदर वो चीजें शेयर की गई है जो कि फंडामेंटली काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है ऑल ओवर crypto market के लिए। और नियो को मैं काफी टाइम से आपको कहता हूँ कि चाइना रिलेटेड काफी ज्यादा इसके अंदर यूज केस है और काफी ज्यादा इसके अंदर पंप हमको देखने को मिलेगा अगर चाइना की ओर से और भी कोई भी चीजें सामने आती है तो। खैर, तो आपको अगर परचेस करना है नियो, आप चाहो तो अभी भी परचेस कर सकते हो। आपको अगर पुल बैक मिलता है टेन पॉइंट फोर्टी सेंट तक, वहां पर आप बाय करो। देखिए स्टॉप लॉस का जोन तो मैं यहाँ पर नहीं दूंगा किसी को, बिकॉज मार्केट वोलेटाइल तो जरूर है, लेकिन इतना कंफर्म है कि मार्केट बॉटम बना चुका है। अब एक, एक वक्त के लिए हम ये भी कहते हैं कि मार्केट ने अगर बॉटम नहीं बनाया है तो भी हम मार्केट में अगर ड्रॉप भी लेंगे तो चार से पांच डॉलर से लेकर चार डॉलर के करीब इसके बिलो मार्केट कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। तो फॉर लॉन्ग टर्म के हिसाब से हम इसको परचेस कर रहे हैं तो डेफिनेटली हमको यहाँ पर, अ, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ही देखना होगा। अब देखिए जो टारगेट्स है यहाँ पर मल्टीपल टारगेट्स हम, अ, दे सकते हैं, जैसे कि पहला टारगेट आप यहाँ पर दे सकते हो 29 डॉलर के करीब का, सेकंड टारगेट आप दे सकते हो 55 डॉलर के करीब का, थर्ड टारगेट आप दे सकते हो 124 डॉलर के करीब का, फोर्थ टारगेट आप यहाँ पर दे सकते हो तकरीबन 199, जो कि राउंड फिगर के लिए हम कह देते हैं कि आपका, अ, तकरीबन कितना हो रहा है, ये, ये तकरीबन हो रहा है आपका 205 डॉलर के करीब का। बाकी अगर इसमें बहुत ह्यूज पंप आता है तो फिर उसके भी हायर मार्केट जा सकता है, मे बी 400, मे बी 500, तो उस टाइम हम देख लेंगे। लेकिन ये मल्टीपल टारगेट से आप अगर सेल करना चाह रहे हो तो मल्टीपल टारगेट के हिसाब से ही सेल करो। अब अगर आप मेरे को पूछेंगे कि सर मैं कहां पर सेल कर रहा हूं, तो भाई मेरा पर्सनली टारगेट 200 डॉलर के अबव ही है। अब वो डिपेंड है कि ये 200 डॉलर का टारगेट किस हिसाब से हिट होता है। एकदम अगर पंप होता है तो अलग बात है, धीरे धीरे मार्केट अगर अप जाता है तो भी अलग रहेगा। तो सिनेरियो वाइज मेरा टारगेट बेसिकली डिसाइड रहेगा, लेकिन एक्सपेक्टेशन यही है 200 के अबव कम से कम मार्केट यहाँ पर जा सकता है, जो कि इजीली अगर मैं परसेंटेज वाइज की यहाँ पर बात करूँ ना, अगर आप पुल बैक के बाद से भी काउंट करते हैं तो 1600% का तो आपका प्रॉफिट नियो कॉइन के अंदर बन जाता है। तो पर्सनली आप नियो को ये, अ, हिसाब से आप इसको परचेस करो। नेक्स्ट जो कॉइन की बात करने वाला हूँ वो है बेसिकली डिया कॉइन। देखिए डिया कॉइन थोड़ी सी रिस्की कैटेगरी में रख रहा हूँ, इसकी वजह सिंपल सी इतनी है क्योंकि, अ, इतना कोई ज्यादा फेमस टोकन नहीं है, लेकिन यस काफी ज्यादा यूजफुल है। और मैं जैसे मैं स्टार्टिंग में बोल चुका हूं, मैं सिर्फ टेक्निकल के हिसाब से बात कर रहा हूं। तो टेक्निकल एंट्री यहां पर क्या मिल रही है वो सिंपल सा इतना है कि मार्केट ने ब्रेकआउट लिया, पुल बैक लिया और उसके अलावा यहां पर एक बुलिश एंगल्फिंग कैंडलस्टिक बनाया है। तो मेरा एक्सपेक्टेशन यहाँ पर यही है कि मार्केट यहाँ से हायर जाएगा। आपको अगर स्टॉप लॉस देना है तो यस इसमें हमको स्टॉप लॉस देना रहेगा, जो कि आपका बनता है पॉइंट थर्टी टू सेंट के करीब का, क्योंकि इसके बिलो अगर मार्केट जाएगा तो हम सेल कर देंगे, जो कि तकरीबन 27% के आसपास है। आई थिंक दोबारा देख लेता हूँ कितना है, करेक्ट है 27-28% के करीब आपका स्टॉप लॉस बन रहा है। अब जहां तक टारगेट की बात आएंगे तो टारगेट सिंपल से है, पहला टारगेट आपको यहां पर देना है पॉइंट एटी सिक्स के करीब का, सेकंड one point nine, uh, ninety one cent के करीब का, और जो थर्ड रहेगा वो तकरीबन रहेगा आपका फाइव पॉइंट सेवेंटी फोर डॉलर के करीब का। देखिए स्टॉप लॉस एक है, टारगेट तीन है, लेकिन याद रखो डिया कॉइन को मैं थोड़े से रिस्की कैटेगरी में रख रहा हूं, तो अगर आप रिस्क ले सकते हो देन डेफिनेटली आप डिया में एंट्री ले सकते हो। जो नेक्स्ट और लास्ट, अ, अभी के लिए हमारा जो कॉइन है वो बेसिकली है कार्डानो। कार्डानो को लेने का मेन मकसद यही है कि कार्डानो के ऊपर डेवलपमेंट भी काफी ज्यादा हो रहा है, काफी ज्यादा प्रोग्रेस इसके अंदर हमको देखने को मिल रहा है। उसके अलावा अगर बात करें तो टेक्निकल के हिसाब से आप देखेंगे मार्केट का पिछले वक्त का रेजिस्टेंस, इसको मार्केट ने करंट जोन के अंदर ब्रेकआउट किया है और सिर्फ ब्रेकआउट नहीं किया है, ब्रेकआउट के बाद मार्केट ने पुल बैक लिया और पुल बैक के बाद यहाँ पर भी engulfing candlestick weekly time frame में बना रहा है। तो फॉर श्योर यहाँ पर भी आपकी एंट्री बनती है, एंट्री आप बना लो। स्टॉप लॉस की अगर बात करूं तो इसके अंदर भी जो स्टॉप लॉस है तकरीबन 32 सेंट के करीब का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। और मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है कि कार्डानो आप कितना भी होल्ड कर सकते हो because one of the strongest project है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। तो सिंपल सी चीज है, फर्स्ट टारगेट मैं बेसिकली यहाँ पर देना चाहूंगा 0.78 सेंट के करीब, जो कि 101% का टारगेट है। सेकंड टारगेट आपको जो रहेगा बेसिकली 1.19 के करीब, जो कि 208% का प्रॉफिट बनता है। थर्ड टारगेट जो है वो तकरीबन पिछले ऑल टाइम हाई के करीब है, जो कि तकरीबन तकरीबन तीन डॉलर के करीब का टारगेट है, जो कि 700% के करीब बन रहा है। और उसके अबव आपका जहां मन करे वहां पर आप सेल करो। लेकिन अगर आप पूछेंगे सर आप कहां पर सेल करना चाहते हो अगले बुल रन के लिए, तो मैं इतना ही बोलूंगा, मैं बेसिकली फिबोनाची को काफी ज्यादा मानता हूं। तो मेरे ख्याल से फिबोनाची का जोन है, एक है 4.89 और दूसरा है 7.87। तो जो फाइनल टारगेट मेरे हिसाब से रहेगा वो तकरीबन 7 पॉइंट रहेगा, अ, फिफ्टी, साढ़े सात डॉलर के करीब मैं इसको ऑल टाइम हाई मानता हूं और तकरीबन वहां पर मैं पर्सनली एग्जिट करूंगा, जो कि काफी ह्यूज प्रॉफिट हमको यहां पर बन सकता है। और अगर मैं प्रॉफिट की यहां पर बात करूं तो तकरीबन तकरीबन आपका 1800% का प्रॉफिट बनता है अगर आप करंट जोन के हिसाब से एंट्री लेते हो। स्टॉप लॉस भी प्रॉपर एक्सप्लेन कर दिया हो, टेक प्रॉफिट भी प्रॉपर एक्सप्लेन करते हो। देखिए दो कॉइन नियो कार्डानो ठीक है, अच्छे कॉइन्स है, इसमें हम पैसा लगा सकते हैं। डीए को थोड़ा मैं रिस्की मानता हूं, तो उसमें रिस्क है, तो रिस्क अगर मैनेज कर सकते हो देन डेफिनेटली आप पैसा लगाओ। वैसे तो ऑल ओवर क्रिप्टो में रिस्क है, लेकिन उसको मैं थोड़ा टेक्निकल रिस्क ही मान रहा हूँ। बाकी टेक्निकल सेटअप्स अच्छा है उसका, लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से कहीं ना कहीं, अ, ऐसे कुछ कॉइन्स होते हैं जिसको लॉन्ग टर्म होल्ड के हिसाब से थोड़ा सा हम सोचते हैं, राइट है। तो ये ऑल ओवर 3 कॉइन्स है जो कि पर्सनली, अ, मैं एंट्री लेने वाला हूँ और मुझे लगता है काफी अच्छे कॉइन्स है। अगर आप फॉलो करना चाहते हो तो आप बिल्कुल फॉलो करो, लेकिन वही चीज़ है, आप अपने ओन रिस्क और रिसर्च पर ही फॉलो करो। अदरवाइज ये ना हो कि कल, अ, के कुछ मार्केट में हो तो आप बोले कि यार मार्केट ऐसा हो गया, क्योंकि आपका पैसा है, आपको खुद की रिसर्च करना होगा, खुद का सब कुछ देखना होगा। आप बोलेंगे नहीं सर हमको इतनी रिसर्च करना नहीं आती है, कुछ ना करो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है टेलीग्राम की, वहां पर जाकर ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर हम proper technical base signal share करते हैं जिसके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट लोगों को बन रहा है और इंशाल्लाह आगे भी बनेगा। ओके, तो फिलहाल के वीडियो को यहाँ पर एंड करना चाहूंगा। Thank you so much for watching this video. मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए एंड जय हिंद।